हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से चल रही होगी। Ssc gd पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी भर्ती, जिसमें एक बार फिर नकल करते हुए कैंडिडेट को धर दबोचा गया। बताइए, इस हद तक जाकर नकल करने के लिए जो कैंडिडेट हैं वो उतावले हैं। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में शामिल दो सॉल्वर समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एसएससी में सेंधमारी एसटीएफ ने कृष्णा नगर स्थित केंद्र से तीनों को दबोचा। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी की जो जीडी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा है, इसमें सेंधमारी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश करते हुए एसटीएफ ने बुधवार को तीन शातिरों को गिरफ्तार कर लिया। इनमें दो सॉल्वर और एक अभ्यर्थी शामिल है। वहीं एक अभ्यर्थी फरार है, उसकी तलाश चल रही है। प्रदेश में 10 जनवरी से 13 जिलों में इकसठ केंद्रों पर जीडी भर्ती परीक्षा ऑनलाइन चल रही है। एसटीएफ को इसमें सेंधमारी की शिकायत मिली थी। इसके बाद एसटीएफ ने कृष्णा नगर स्थित little angel home online exam centre पर छापा मारा। यहां से सॉल्वर अर्पित कुमार व जतिन कुमार के साथ अभ्यर्थी सचिन कुमार सिंह को गिरफ्तार किया गया। तीनों आरोपी फिरोजाबाद जिले के रहने वाले हैं। इनमें से एक मोबाइल, दो फर्जी आधार कार्ड, दो एसएससी प्रवेश पत्र, निवास प्रमाण पत्र, इंटर हाई स्कूल की मार्कशीट, दो Ssc gd की कमीशन कॉपी बरामद की गई हैं। एसटीएफ की जांच में सामने आया कि सचिन की जगह सॉल्वर अर्पित और फरार आरोपी अभ्यर्थी प्रशांत कुमार की जगह पर जतिन परीक्षा दे रहा था। एसटीएफ के अधिकारियों ने बताया कि प्रशांत भी फिरोजाबाद का रहने वाला है, जल्द ही उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एक एक लाख रुपए में हुई थी परीक्षा देने की डील। गिरोह का सरगना एसटीएफ की पकड़ से दूर है। पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ में आधा दर्जन लोगों के नाम सामने आए हैं। कुछ मोबाइल नंबर भी मिले हैं। पूछताछ में सॉल्वर ने बताया कि उनको एक परीक्षा देने का एक लाख रुपए मिलता है। रकम परीक्षा होने के बाद मिलती है। इसके पहले वह सीटेट, सुपर टेट, अग्निवीर की परीक्षाओं में बतौर सॉल्वर बैठ चुके हैं। सिपाही के गिरोह से कनेक्शन की तलाश। एसटीएफ ने 17 जनवरी को जीडी कांस्टेबल भर्ती में बैठे सॉल्वर अभ्यर्थी व सरगना को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। सरगना यूपी पुलिस का सिपाही एच अयुतानंद था। एसटीएफ के अफसरों का कहना है कि अब तक की जांच में इस गिरोह से आरोपियों का कनेक्शन नहीं मिला। जांच जारी है, हो सकता है कि ये गिरोह आपस में जुड़ा हो। यह जांच पूरी होने के बाद पता चल सकेगा। टेलीग्राम ऐप के जरिए एक दूसरे के संपर्क में आए थे आरोपी। आरोपियों का एक दूसरे से टेलीग्राम ग्रुप से जो ज्वाइन है वो ज्वाइंट जो है वो हुआ। ग्रुप पर परीक्षा संबंधी चैट मिली। इस गिरोह का सरगना व अन्य सदस्य भी जुड़े हैं इससे। हालांकि ये स्पष्ट नहीं हो सका कि वह किन किन नंबरों से जुड़ा है। एसटीएफ आरोपियों के मोबाइल नंबर की डिटेल भी खंगाल रही है। सरगना की कई पहचान, पश्चिमी यूपी में फैला जाल।
एसटीएफ ने गिरफ्तार किए गए सॉल्वर व अभ्यर्थियों से कई घंटे तक पूछताछ की। जांच में पता चला कि जीडी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में सेंधमारी करने वाले गिरोह का सरगना बेहद शातिर है। वह सॉल्वर व अभ्यर्थी से अलग अलग पहचान से मिलता है। नए सॉल्वर व अभ्यर्थी ने नया नया नाम बताता है। कुछ लोगों से वह पुलिस अधिकारी बनकर भी मुलाकात करता है। उसका नेटवर्क पश्चिमी यूपी में है, जहां यूपीएसआई परीक्षा भी लीक हो चुकी है। तो देखिए, सॉल्वर अर्पित कुमार, गांव खेरिया, जसराना फिरोजाबाद, सॉल्वर जतिन कुमार सिंह, भरथाना फिरोजाबाद, अभ्यर्थी सचिन कुमार सिंह, वसुदेव गोनाव फिरोजाबाद। अभ्यर्थी की आर्थिक स्थिति के आधार पर वसूली। एसटीएफ के मुताबिक गिरोह के सरगना ने कई गुर्गे रखे हैं जो अलग अलग कोचिंग सेंटर के अभ्यर्थियों को अपने जाल में फंसाते हैं। अभ्यर्थियों की आर्थिक स्थिति के आधार पर पैसे की वसूली करते हैं। गिरोह तीन से पाँच लाख रुपए में परीक्षा पास कराने का ठेका लेता है। गिरफ्तार अभ्यर्थी से चार लाख रुपए में परीक्षा पास कराने की डील की गई थी। पैसे के लालच में बने ये सॉल्वर भी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए, मारे गए अब तो ये। तो कहने का मतलब ये है, जैसा यूपीएसआई में नेटवर्क बिछाया गया था वैसे ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक बार फिर Ssc gd में भी नकल करने की जो आ, कोशिश है वो यहाँ पर की गई। आप लोग सामने देख रहे हैं। इससे ज़्यादा और क्या आप लोग देखेंगे। कई बार आ, और भी इस एग्ज़ाम में एसएससी के में अभी हाल फिलहाल में कहीं एक कहीं दो ऐसे कई सारे कैंडिडेट पकड़े जा चुके हैं। अब तक ये नहीं हुआ है कि भाई हाँ इसमें नकल कर ली गई है, ये तो पता तभी चलता है जब जांच होती है या फिर जब आंसर कीज वायरल होती है तभी कोई मामला निकल के सामने आता है। तो एक बड़ी अपडेट थी, एसटीएफ ने बड़ी कामयाबी हासिल की, जहां नकल करने वालों को उन्होंने धर दबोचा।